Hello viewers, KB Thind class में आप सबका स्वागत है और आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं मानवतावादी उपागम यानी ह्यूमनिस्टिक अप्रोच। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। मानवतावादी सिद्धांत यानी ह्यूमनिस्टिक अप्रोच बेसिकली फ्रायड के सिद्धांत के अगेंस्ट डेवलप हुआ था। इस अप्रोच के डेवलपमेंट में कार्ल रोजर्स और अब्राहम मैस्लो का नाम मुख्य रूप से आता है। हम इन दोनों ही मनोवैज्ञानिकों की थ्योरीज को अलग-अलग समझेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कार्ल रोजर्स की। तो रोजर्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थॉट है, एक बहुत महत्वपूर्ण विचार है, जो है पूर्णतः प्रकार्यशील व्यक्ति यानी फुली फंक्शनिंग पर्सन। पूर्णतः प्रकार्यशील व्यक्ति या फुली फंक्शनिंग पर्सन से रोजर्स का तात्पर्य उन व्यक्तियों से है जो अपनी क्षमताओं और योग्यताओं का सही-सही प्रयोग करते हैं। ऐसे लोग अपनी क्षमताओं, अपनी संभाव्यताओं यानी उनके अंदर जो पोटेंशियल है किसी काम को करने का और उनके अंदर जो टैलेंट है, प्रतिभा है, उसको वो सबसे बेस्ट वे में, बेस्ट तरीके से एक्सप्रेस करने की कोशिश करते हैं। और जब वो ऐसा करते हैं तो उनमें सेटिस्फेक्शन आता है और ये जो सेटिस्फेक्शन है ये पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए यानी व्यक्तित्व के विकास के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। कार्ल रोजर्स ने पूर्णतः प्रकार्यशील व्यक्ति यानी फुली फंक्शनिंग पर्सन्स जो कि अपनी योग्यताओं और अपनी क्षमताओं को सर्वोत्तम तरीके से प्रयोग करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, उनके व्यवहार के बारे में दो मुख्य विचार बताए हैं। पहला ये कि फुली फंक्शनिंग पर्सन यानी पूर्णतः प्रकार्यशील व्यक्ति का जो व्यवहार होता है वो लक्ष्योन्मुख और सार्थक होता है। यानी ऐसे व्यक्ति जो भी व्यवहार करते हैं वो उसे उसके लक्ष्य की तरफ ले जाने वाला होता है और निरर्थक नहीं होता, बिना मतलब के नहीं होता, बल्कि उसका व्यवहार सार्थक होता है, यानी उसके लक्ष्य को प्राप्त करने वाला होता है। दूसरा ये कि इस तरह के लोग हमेशा ऐसे व्यवहार को चुनते हैं जो कि अनुकूली हो और आत्मसिद्धि वाला हो। अनुकूली व्यवहार यानी वो व्यवहार जिससे हम अपने वातावरण के साथ अनुकूलन, एडेप्टेशन कर पाते हैं, यानी वातावरण को हम अपने अनुकूल ढाल लेते हैं या हम खुद वातावरण के अनुकूल ढल जाते हैं, यानी अपने वातावरण को सफलतापूर्वक अपना लेते हैं। और आत्मसिद्धि यानी खुद को सिद्ध करने वाला व्यवहार, अपनी योग्यताओं, अपनी क्षमताओं के द्वारा अपने आप को सिद्ध करने वाला यानी खुद को प्रूव करने वाला व्यवहार ऐसे व्यक्ति करते हैं। रोजर्स का सिद्धांत उन पेशेंट्स के एक्सपीरियंस को सुनने से डेवलप हुआ है जो उनके क्लिनिक में आते थे। रोजर्स ने ये देखा कि उनके क्लिनिक पर जो भी क्लाइंट आते थे और अपने एक्सपीरियंस रोजर्स के साथ शेयर करते थे, तो उन क्लाइंट के एक्सपीरियंस में एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता था, वो था उनका सेल्फ, यानी वो अपने बारे में बात करते थे, अपने सेल्फ के बारे में बात करते थे। इसीलिए रोजर्स का सिद्धांत सेल्फ कॉन्सेप्ट के चारों ओर स्ट्रक्चर्ड है, बना हुआ है, यानी इन्होंने अपने सिद्धांत में सेल्फ कॉन्सेप्ट को बहुत इंपॉर्टेंस दी है। और रोजर्स का ये मानना है कि लोग अपने वास्तविक आत्म की सिद्धि या प्राप्ति में लगे रहते हैं। सेल्फ कॉन्सेप्ट क्या होता है यह आपने इसी चैप्टर के स्टार्टिंग में समझा था। तो व्यक्ति के अपने बारे में जो आइडियाज होते हैं उसे सेल्फ कॉन्सेप्ट कहते हैं। और जनरली हम इन्हें कुछ सेंटेंसेस के रूप में व्यक्त करते हैं, जैसे मैं वो व्यक्ति हूँ जो बहुत जल्दी दोस्त बना लेता है, या मैं वो व्यक्ति हूँ जिसे छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आ जाता है। तो हमारे खुद के बारे में जो हमारे आइडियाज या हमारे विचार होते हैं उन्हीं को सेल्फ कॉन्सेप्ट कहते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि हमारे खुद के बारे में जो हमारे आइडियाज होते हैं वो ज़रूरी नहीं है कि हमेशा सही हो। कई बार लोगों को अपने बारे में काफ़ी गलतफहमियां होती हैं। रोजर्स का ये मानना है कि लोग हमेशा अपने एक्चुअल सेल्फ यानी वास्तविक आत्म को प्राप्त करने की प्रक्रिया में लगे रहते हैं। इस सेंटेंस को समझने से पहले हमें ये समझना चाहिए कि रोजर्स के अनुसार सेल्फ या आत्म दो प्रकार का होता है, एक वास्तविक आत्म, दूसरा आदर्श आत्म, यानी एक्चुअल सेल्फ और आइडियल सेल्फ। तो रोजर्स ने सेल्फ को दो भागों में बांटा है, एक एक्चुअल सेल्फ और दूसरा आइडियल सेल्फ। तो एक्चुअल सेल्फ या वास्तविक आत्म वह है जो आप वास्तव में हैं, और आदर्श आत्म या आइडियल सेल्फ वो है जो आप बनना चाहते हैं। क्लियर है? तो लोग हमेशा अपने वास्तविक आत्म, वास्तविक आत्म यानी जो आप हैं, जो आपके अपने बारे में खुद के आइडियाज हैं कि हम ये हैं, आप उसी को सिद्ध करने में, उसी को प्राप्त करने में लगे रहते हैं। रोजर्स के अनुसार हर व्यक्ति के पास अपना एक आइडियल सेल्फ भी होता है, यानी आदर्श आत्म भी होता है। आइडियल सेल्फ वो सेल्फ होता है जो व्यक्ति बनना चाहता है, जैसा वो होना चाहता है, यानी व्यक्ति की अपने बारे में एक ऐसी छवि जिसे व्यक्ति आदर्श मानता है और उसके जैसा बनना चाहता है। ये जो आदर्श आत्म होता है, आइडियल सेल्फ होता है, इसमें वे सभी गुण आते हैं जो कि पॉजिटिव होते हैं, और व्यक्ति की ये इच्छा या तमन्ना होती है कि वो अपने अंदर इन गुणों को विकसित करें। व्यक्ति जैसा बनना चाहता है, यानी उसका आदर्श आत्म, उसका आइडियल सेल्फ, जैसा वो बनना चाहता है, जैसा वो बनने की इच्छा रखता है, उसमें और जैसा व्यक्ति वास्तव में है, जब ये दोनों के बीच में समरूपता होती है, यानी जैसा व्यक्ति बनना चाहता है वैसा ही वो वास्तव में है, तो ऐसा व्यक्ति प्रसन्न रहता है, खुश रहता है, सेटिस्फाई रहता है। लेकिन जब व्यक्ति के आदर्श आत्म और वास्तविक आत्म यानी आइडियल सेल्फ और एक्चुअल सेल्फ में डिफरेंस होता है, अंतर होता है, यानी जैसा व्यक्ति बनना चाहता है वैसा वास्तव में होता नहीं है। तो जब दोनों सेल्फ के बीच में यानी आइडियल सेल्फ और एक्चुअल सेल्फ, इन दोनों के बीच में विसंगतियां होती हैं तो ऐसा व्यक्ति नाखुश रहता है यानी अप्रसन्न रहता है और साथ ही साथ वो अनसेटिस्फाई रहता है। रोजर्स का ये मानना है कि लोगों में आत्मसिद्धि, आत्मसिद्धि यानी अपनी योग्यताओं को सिद्ध करना, अपनी क्षमताओं को सिद्ध करना, उनकी उन्नति करना, तो आत्मसिद्धि के द्वारा व्यक्ति अपने सेल्फ कॉन्सेप्ट को हाईएस्ट लेवल तक, उच्चतम सीमा तक विकसित कर सकता है। रोजर्स के अनुसार पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, व्यक्तित्व विकास एक लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। इसमें व्यक्ति अपना मूल्यांकन करता है और अपनी कमियों को दूर करके आत्मसिद्धि प्राप्त करता है। आत्मसिद्धि यानी उसकी जो भी योग्यताएं, जो भी क्षमताएं हैं, उन क्षमताओं, योग्यताओं का विकास करना, अपने आप को सिद्ध करना और अपनी योग्यताओं को उच्चतम सीमा तक अभिव्यक्त करना, एक्सप्रेस करना आत्मसिद्धि कहलाता है। रोजर्स का ये मानना है कि सेल्फ कॉन्सेप्ट के डेवलपमेंट में समाज की बहुत बड़ी भूमिका होती है। समाज यानी हमारा परिवार, रिश्तेदार, पास पड़ोस, मित्र, टीचर्स, इन सब का बहुत बड़ा रोल होता है व्यक्ति के सेल्फ कॉन्सेप्ट के डेवलपमेंट में। एक बार फिर से आपको बता दूं कि सेल्फ कॉन्सेप्ट का मतलब होता है कि आप अपने बारे में क्या सोचते हैं, आपके अपने बारे में क्या विचार हैं, क्या आइडियाज हैं, वो आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट होता है। तो इस सेल्फ कॉन्सेप्ट के डेवलपमेंट में समाज का बहुत बड़ा रोल होता है। जब सामाजिक दशाएं अनुकूल होती हैं तब व्यक्ति का सेल्फ कॉन्सेप्ट और उसका सेल्फ एस्टीम यानी आत्मसम्मान उच्च होता है। अनुकूल सामाजिक दशाएं यानी जब आपको एक्सेप्ट किया जाता है, आप जैसे हो वैसा आपको स्वीकार किया जाता है, लोग आपको पसंद करते हैं, आपको स्नेह देते हैं, आपको सम्मान देते हैं, आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, तब आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट और आपका self respect, self esteem high level की होती है। लेकिन इसके अपोजिट जब सामाजिक दशाएं प्रतिकूल होती हैं तब सेल्फ कॉन्सेप्ट और सेल्फ एस्टीम निम्न स्तर का होता है। प्रतिकूल दशाएं यानी जब आपको लोग एक्सेप्ट नहीं करते, पसंद नहीं करते, या आपके साथ भेदभाव किया जाता है, या आपको प्रेम स्नेह नहीं प्राप्त होता, या लोग आपकी रिस्पेक्ट नहीं करते, आपको मान सम्मान नहीं देते, ये सभी सामाजिक दशाएं प्रतिकूल हैं। और जब सामाजिक दशाएं प्रतिकूल होती हैं तो सेल्फ कॉन्सेप्ट और सेल्फ रिस्पेक्ट लो लेवल का होता है। ऐसे लोग जिनका सेल्फ कॉन्सेप्ट और सेल्फ एस्टीम हाई लेवल का होता है, ऐसे लोग नम्य होते हैं। नम्य यानी फ्लेक्सिबल होते हैं, जिसके कारण वो नए अनुभवों को बहुत ही आसानी से, जो नए एक्सपीरियंस होते हैं उनको बहुत ही आसानी से एक्सेप्ट कर लेते हैं, स्वीकार कर लेते हैं। यानी उनकी लाइफ में कुछ भी चेंज होता है, कोई भी परिवर्तन आता है तो वो उसे बहुत आसानी से एक्सेप्ट कर लेते हैं और अपना डेवलपमेंट करते हैं, अपना विकास करते हैं, अपने आप को सिद्ध करते हैं। रोजर्स ने बात करी है पॉजिटिव रिगार्ड की। पॉजिटिव रिगार्ड यानी सकारात्मक आदर। ये जो पॉजिटिव रिगार्ड या सकारात्मक आदर होता है ये दो तरह का होता है, एक कंडीशनल और दूसरा अनकंडीशनल। कंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड यानी शर्त के साथ सकारात्मक आदर, आदर यानी सम्मान, रिस्पेक्ट। और रिस्पेक्ट किस बेस पर? शर्त के साथ में, यानी आपको प्रेम, स्नेह, मान सम्मान तब दिया जाएगा जब आप कुछ शर्तों को पूरा करते हैं। यानी दूसरों का स्नेह, सम्मान, आदर प्राप्त करने के लिए आपको उनके बनाए हुए क्राइटेरिया पर, उनके बनाए हुए मानदंडों पर, उनके बनाए हुए मानदंडों, उनके बनाए हुए क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग बिहेवियर करना होगा। यानी आपको सम्मान या स्नेह तब मिलेगा जब आप शर्तों को पूरा करेंगे। और दूसरा है अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड, यानी अशर्त सकारात्मक आदर। अशर्त यानी शर्त रहित, यानी दूसरों का स्नेह, प्रेम या सम्मान प्राप्त करने के लिए जब कोई शर्त न रखी जाए तो इसे अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड या अशर्त सकारात्मक आदर कहा जाता है। तो अगर बच्चे को प्रेम, सम्मान शर्तों पर मिलता है, बच्चे के मेंटल हेल्थ के लिए बहुत हानिकारक है। और ऐसा बच्चा पूर्णतः प्रकार्यशील व्यक्ति यानी फुली फंक्शनिंग पर्सन बनने से वंचित रह जाता है। जबकि दूसरी ओर जब बच्चे को मान सम्मान और प्रेम के लिए किसी प्रकार की शर्त नहीं रखी जाती, यानी अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड दिया जाता है, तो ऐसे बच्चे फुली फंक्शनिंग पर्सन बनने की ओर अग्रसर होते हैं और उनका सेल्फ कॉन्सेप्ट हाई लेवल का होता है, उसमें वृद्धि होती है। तो रोजर्स का ये मानना है कि अगर पर्सनालिटी डेवलपमेंट करना है तो अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड का वातावरण बनाया जाना चाहिए, यानी बिना शर्त मान सम्मान और प्रेम का वातावरण निर्मित किया जाना चाहिए, जिससे सेल्फ कॉन्सेप्ट की वृद्धि होती है और पर्सनालिटी डेवलपमेंट होता है। कार्ल रोजर्स ने मानसिक रोगियों के उपचार के लिए एक थेरेपी यानी चिकित्सा पद्धति विकसित की, जिसे सेवार्थी केंद्रित चिकित्सा पद्धति या क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी कहा जाता है। इस थेरेपी में अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड का वातावरण बनाने की कोशिश की जाती है ताकि जो पेशेंट हैं, जो क्लाइंट हैं, उनका सेल्फ कॉन्सेप्ट हाई किया जा सके। अब हम बात करते हैं अब्राहम मैस्लो की। तो अब्राहम मैस्लो को आपने क्लास इलेवेंथ में मोटिवेशन चैप्टर में पढ़ा होगा। मोटिवेशन चैप्टर में आपने अब्राहम मैस्लो के द्वारा दिया गया आवश्यकताओं का पदानुक्रमिक मॉडल पढ़ा होगा। मैस्लो का आवश्यकता पिरामिड। मैस्लो ने अपने आवश्यकता पदानुक्रमिक मॉडल में आवश्यकताओं को पांच भागों में बांटा है और उन्हें पिरामिड के तौर पर प्रस्तुत किया है। इस पिरामिड में जो पांच आवश्यकताएं बताई गई हैं, उन आवश्यकताओं को स्टेप बाय स्टेप एक एक करके संतुष्ट किया जाता है। सबसे पहले शारीरिक आवश्यकताएं संतुष्ट की जाती हैं। शारीरिक आवश्यकताएं जैसे भूख, प्यास, नींद आदि। और जब ये आवश्यकताएं संतुष्ट हो जाती हैं तब व्यक्ति सुरक्षा संबंधी आवश्यकताओं को संतुष्ट करने के बारे में सोचता है। सुरक्षा संबंधी आवश्यकता जैसे अपने जीवन की सुरक्षा, अपने परिवार की सुरक्षा, नौकरी की सुरक्षा, ये सब। सुरक्षात्मक आवश्यकताओं के संतुष्ट हो जाने पर व्यक्ति प्रेम और संबंधन की आवश्यकता को संतुष्ट करता है। हर व्यक्ति चाहता है कि उसे प्रेम किया जाए, वो दूसरों के साथ रहे। इसके बाद आती है आत्मसम्मान की आवश्यकता, यानी खुद की अपनी नजर में क्या वैल्यू है, अपनी नजर में अपना सम्मान और दूसरों के द्वारा सम्मान प्राप्त करने की आवश्यकता। और सबसे अंत में आती है जो सबसे उच्च स्तर की आवश्यकता है, वो है आत्मसिद्धि या आत्मवास्तवीकरण की आवश्यकता। इस आवश्यकता को तब फुलफिल किया जाता है जब शेष सारी आवश्यकताएं संतुष्ट हो जाती हैं। अगर बाकी सारी आवश्यकताओं की संतुष्टि सही ढंग से नहीं हुई हो तो व्यक्ति इस आवश्यकता को भी संतुष्ट नहीं कर पाता। तो आत्मसिद्धि की आवश्यकता व्यक्ति तब संतुष्ट कर पाता है जब नीचे की चार आवश्यकताओं की संतुष्टि सही ढंग से हुई हो। आत्मसिद्धि या सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का मतलब उस स्टेज से होता है या उस अवस्था से होता है जब व्यक्ति अपनी क्षमताओं और अपनी योग्यताओं से अवगत होता है, यानी व्यक्ति को पता होता है कि उसके अंदर कौन सी क्षमताएं और योग्यताएं हैं और उन क्षमताओं और योग्यताओं को वो एक्सप्रेस करता है, प्रकट करता है और उनके द्वारा सेल्फ इम्प्रूवमेंट करता है, यानी अपनी उन्नति करता है। मैस्लो ने सेल्फ एक्चुअलाइजेशन यानी आत्मसिद्धि की प्राप्ति के रूप में मनोवैज्ञानिक रूप से स्वस्थ लोगों की एक विस्तृत व्याख्या दी है। मैस्लो का मानना है कि जो मनोवैज्ञानिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति होते हैं वो आत्मसिद्धि को प्राप्त करते हैं। उनके अनुसार आत्मसिद्धि वो अवस्था है जिसमें लोग अपनी संपूर्ण संभाव्यताओं को प्राप्त कर चुके होते हैं, यानी स्टेप बाय स्टेप जितनी भी आवश्यकताएं हैं उन आवश्यकताओं को वो प्राप्त कर चुके होते हैं। मैस्लो के अनुसार मनुष्यों में एक आशावादी और सकारात्मक दृष्टिकोण होता है, यानी हम सभी आशावादी होते हैं और हमारे अंदर पॉजिटिव एटीट्यूड होता है। मैस्लो ने अपने सिद्धांत में माना है कि मनुष्यों का एक आशावादी और सकारात्मक दृष्टिकोण होता है और इस आशावादी और सकारात्मक दृष्टिकोण के अंतर्गत सकारात्मक गुण जैसे प्रेम, हर्ष और सर्जनात्मक कार्य, इनको करने की संभावना होती है। यानी जब हम आशावादी होते हैं और हमारा दृष्टिकोण सकारात्मक होता है, यानी हमारा एटीट्यूड पॉजिटिव होता है, तब हमारे अंदर प्रेम, हर्ष, और सर्जनात्मक कार्यों को करने की संभावना बढ़ जाती है। जैविक आवश्यकताएं, सुरक्षा संबंधी आवश्यकताएं और आत्मीयता की आवश्यकताएं, जिन्हें मैस्लो ने अपने पिरामिड में निचले स्तरों पर रखा है। सबसे निचले स्तर पर जैविक आवश्यकता, उसके बाद सुरक्षा संबंधी आवश्यकता और उसके बाद आत्मीयता की आवश्यकताएं। ये सभी आवश्यकताएं उत्तरजीविता आवश्यकताएं हैं। उत्तरजीविता आवश्यकताएं यानी वो आवश्यकताएं जो किसी प्राणी को अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए जरूरी होती हैं। और ये तीनों ही तरह की आवश्यकताएं पशुओं और मनुष्यों दोनों में पाई जाती हैं। यानी पशु और मनुष्य दोनों ही जैविक आवश्यकताओं की संतुष्टि करते हैं, भूख, प्यास, नींद आदि, दोनों ही अपनी सुरक्षा करते हैं और दोनों में ही आत्मीयता की आवश्यकता होती है। इस तरह से अगर कोई व्यक्ति केवल इन आवश्यकताओं की संतुष्टि में लगा रहता है, यानी शारीरिक आवश्यकताएं, सुरक्षा संबंधी आवश्यकताएं और आत्मीयता की आवश्यकताएं, इन्हीं में, इन्हीं को संतुष्ट करने में, इन्हीं को फुलफिल करने में लगा रहता है, तो उसमें और पशु में कोई अंतर नहीं है। यानी इन आवश्यकताओं में मनुष्य का लगा रहना उसे पशुओं के स्तर पर ले जाता है। लेकिन मानव जीवन की वास्तविक यात्रा शुरू होती है आत्मसम्मान और आत्मसिद्धि जैसी आवश्यकता से, क्योंकि आत्मसम्मान और आत्मसिद्धि की आवश्यकताएं पशुओं में नहीं, केवल मनुष्यों में पाई जाती हैं। इस तरह से मानवतावादी उपागम, Humanistic Approach, जीवन के सकारात्मक पक्षों पर बल देता है। अगर आप मैस्लो के आवश्यकता पदानुक्रमिक मॉडल को और अच्छे से समझना चाहते हैं तो इसके लिए मेरे चैनल पर एक वीडियो अवेलेबल है जो आपको ऊपर आई बटन में शो हो रहा होगा, वहां से क्लिक करके या फिर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं इसका लिंक डाल दूंगी जहां से आप इस वीडियो को देख सकते हैं। सो व्यूवर्स, कैसी लगी आज की क्लास? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया और मेरे चैनल के दूसरे वीडियोस आपको पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए, ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।